जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा कुछ इस प्रकार है। मुनि गति देख सुरेश डेराना, कामहि बोल कीन्ह सनमाना। सहित सहाय जाहु मम हेतु, चलऊँ हर सही जल चर केतु। नारद मुनि की यह स्थिति देखकर देवराज इंद्र डर गया। उसने कामदेव को बुलाकर उसका आदर सत्कार किया और कहा कि मेरे हित के लिए तुम अपने सहायकों सहित नारद जी की समाधि भंग करने जाओ। यह सुनकर मीन ध्वज कामदेव मन में प्रसन्न होकर चला। सुना सीर मन महुम असि त्रासा, चाहत देव ऋषि मम पुर बासा। जे कामी लोलुप जग माही, कुटिल काक इव सबहि डेराही। सुना, इंद्र के मन में यह डर हुआ कि देवर्षि नारद मेरी पुरी अमरावती का निवास राज्य चाहते हैं। जगत में जो भी कामी और लोभी होते हैं, वे कुटिल कौवे की तरह सबसे ही डरते रहते हैं। सूखे हाड़ लय भाग सठ, स्वान निरख मृगराज। छीन लेन जन जान जड़, तिम सुर पतहि न लाज। जैसे एक मूर्ख कुत्ता सिंह को देखकर अपनी सूखी हड्डी लेकर भागे और वह मूर्ख यह समझे कि कहीं सिंह उसकी हड्डी ना छीन ले, वैसे ही इंद्र नारद जी मेरा राज्य छीन लेंगे, ऐसा सोचते हैं और ऐसा सोचते हुए उन्हें लाज भी नहीं आती। तही आश्रम ही मदन जब गए निज माया बसंत निर्मयऊँ। कुसुमित विविध बिटप बहुरंगा, कूजहि कोकिल गुंजहि भृंगा। जब कामदेव उस आश्रम में गया, तब उसने अपनी माया से वहाँ वसंत ऋतु को उत्पन्न किया। तरह तरह के वृक्षों पर रंग बिरंगे फूल खिल गए, उन पर कोयलें कूकने लगी और भौरे गुंजार करने लगे। चली सुहावन त्रिविध बयारी, काम कृसानु बढ़ाव निहारी। रंभादिक सुर नारी नबीना, सकल असमर सर कला प्रबीना। कामाग्नि को भड़काने वाली तीन प्रकार की शीतल, मंद और सुगंध सुहावनी हवा चलने लगी। रंभा आदि नवयुवती देवांगनाएँ जो सब की सब कामना में निपुण थी।
करही गान बहुतान तरंगा, बहुविध क्रीड़ही पानी पतंगा। देखि सहाय मदन हरसाना, कीन्ह से पुण्य प्रपंच विधि नाना। वे बहुत प्रकार के तानों की तरंग के साथ गाने लगी और हाथ में गेंद लेकर नाना प्रकार के खेल खेलने लगी। कामदेव अपने इन सहायकों को देखकर बहुत ही प्रसन्न हुआ और फिर उसने नाना प्रकार के माया जाल किए। काम कला कछु मुनहि न व्यापी, निज भय डर मनोभव पापी। सीम की चापि सकै को तासु, बड़े रखवार रमापति जासु। परंतु कामदेव की कोई भी कला मुनि पर असर न कर सकी। तब तो पापी कामदेव अपने ही नाश के भय से डर गया। लक्ष्मीपति भगवान जिसके रक्षक होते हैं, भला उसकी सीमा मर्यादा को कोई दबा सकता है। सहित सहाय सभीत अति, मानिहारी मन बैन। गहे से जाए मुनि चरण तब, कही सुठी आरत बैन। तब अपने सहायकों समेत कामदेव बहुत डर कर और अपने मन में हार मानकर बहुत ही आर्त दीन वचन कहते हुए मुनि के चरणों को जा पकड़ा। भयउ न नारद मनु कछु रोसा, कही प्रिय बचन काम परितोषा। नाई चरण सिर आय सुपाई, गयउ मदन तब सहित सहाई। नारद जी के मन में कुछ भी क्रोध न आया। उन्होंने प्रिय वचन कहकर कामदेव का समाधान किया। तब मुनि के चरणों में सिर नवाकर और उनकी आज्ञा पाकर कामदेव अपने सहायकों सहित लौट गया। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।